तो आज बनाएँगे Tasty litti. इसे आप चाहे तलकर बनाएँ या आप इसे आग पे सेक सकते हैं। तो दोनों चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। chutney के साथ अगर आप इसे ट्राई करते हैं ना, हंड्रेड परसेंट आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि litti हम लोग बचपन से खा रहे हैं। तो ये आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। दो से ढाई सौ ग्राम मैंने यहाँ सत्तू लिया है। इसमें मैंने कटे हुए हरी मिर्च को ऐड किया है। उसके बाद कटे हुए अदरक, कटे हुए लहसुन और कटे हुए प्याज ऐड कर दिया है। धनिया पत्ती फ्रेश और ज़्यादा यूज़ करते हैं आप। मैं यहाँ पे थोड़ा कम यूज़ कर पाई हूँ क्योंकि मेरे पास मतलब ख़त्म ही हो गया था, तो मैंने जितना था उतना ही ऐड कर दिया था। मसाले में ऐड करेंगे काला नमक, काली मिर्च पाउडर ज़रूर ऐड कर लें, जिसे गोलकी भी कहा जाता है। थोड़ा सा जीरा अजवाइन का पाउडर भी आप ऐड कर सकते हैं, क्योंकि वैसे तो मंगरेला अजवाइन यहाँ पे ऐड करेंगे ही, सादा नमक ज़रूर ऐड कर लें। आप चाहे तो थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो ये है जीरा और अजवाइन, इसे भी धोकर आप कम से कम एक से डेढ़ चम्मच ज़रूर ऐड कर लें, इससे ही litti का असली फ्लेवर आता है। भी मसाला हो, आम का अचार का मसाला हो या कोई भी हो, वो ज़रूर एक चम्मच डेढ़ चम्मच ऐड कर ले, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। सरसों तेल ज़रूर ऐड करें, एक से दो चम्मच आप ऐड कर सकते हैं। आटा गूंदने के लिए उसमें थोड़ा सा नमक ऐड किया मैंने, थोड़ा सा ऑयल ऐड किया मैंने और आटे को अच्छे से गूंद लेना है, बहुत ज़्यादा इसे गीला नहीं करना है। उसके बाद इस तरह से आप कटोरी बनाकर और आप वीडियो में ऐसे देखकर समझ सकते हैं और इसे litti को अच्छे से प्रॉपरली फील करें, मतलब थोड़ा ज़्यादा मात्रा में फील करें और गोल गोल इस तरह से बना लें। इसे आप डायरेक्टली आग पे हल्के हल्के आंच पे मतलब हवा देकर दोनों साइड से पलट के आप इसे सेक सकते हैं, तो आग वाली litti आपकी तैयार हो जाएगी। टाइम कम है तो आप इसे तल भी सकते हैं, तो सरसों तेल में मैं इसे तल रही हूँ। आप चाहे तो आ, कोई रिफाइंड ऑयल में भी इसे इसे तल सकते हैं, बट कोशिश करें मस्टर्ड ऑयल में ही, सरसों तेल में इसे तलें। दोनों तरफ से अच्छे से तल लेना है, अच्छे से फूल जाता है, बस तैयार है आपकी टेस्टी चटपटी litti. पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर लें, सब्सक्राइब करें।